नमस्कार बैबेबे टोगरा आप देख रहे हैं प्राइम 18 डियूज आए नज़र डालते हैं आज की कुछ ताजा सुर्कियों पार संक्रामक बीमारी बाफ बाइरल बुखार से फैल रही बीमारियों के चलते लोगों का छीना मोहाल हो गया है जहां एक तरफ संक्रामक बीमारी बाइरल बुखार से लगाता लोगों की मौते हो रही हैं वही अपरों की मौत देख परिजन अपरे बीवी बच्चों को लेकर गाउँ छोड़ का पलायान करने को मजबूर हैं मिलिच चानकारी के अनुसार आपको बता दे कि यूपी के सीथपुर ब्लॉग गॉंदला मौ के नटवर्ट ग्रेंट में अब तक संक्रामक बिमारी बाइरल बुखार तक करी 54 लोगों की मौत हो गई जिनमें कई परिवर ऐसे भी हैं जो एक एक दाने के लिए मौताज हैं लेकिन वही परशासंग की तरफ से अभी तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया है ऐसी इस्तिती में परीजा अपने बीवी बच्चों को लेकर गाउं छोड़कर पलायन करने को मजबूर हैं ब्लॉग कॉंदला मौ के नटवर्ट में करी आदा दर दिन परिवार गाउं छो को ने इलाज कराने की बात कही वह बोले के भागने से काम नहीं चलेगा चला स्वतल वस्वास ब्रवा की टीमों की सेखी बगारते हुए बड़ी-बड़ी बातों को बनाई लेकिन सायद कोई उन परिवार वालों से पूछे जो घर से बेघर हो गए हैं वही पच्चासन च परिवादा नहीं कही रहे हैं तो बाहर लेके जाते हैं और कल जो उन सायद दवाई देगे रहें वही खाईन तो वह और पीड़ी तो ही करें रात भाल मुट्रा से किले ले ले जो आयन फोग अच्छा हाँ किसे दे गाउं छोड़ी किसे लोग तुमने गाउं आई से हैं अब अब अरे घरपत समल्यो हाई लगभग मेहा समल्यो दूए ये ये गशा है वाके और घरपत गए सब गए हैं कोई बीमार घरमा तो दूटी इन जने साथ गए हैं अब एक मकान एगू दाख हुआ पर हैं वह हुए अस्पताल मेहा है और एक आत्मी इनके घरका समल्यो अब दूटी इनके अब भादूर पिरिती इंदरपाल इनकी बहीर गाई अधिलोग रमेश तो बता है चुआ हैं अब बीमारी चलते रहे तो भागे काते इते बढ़िया हुए रही जह हम गाउं चोड़ दें आप बीमारी के लिए चोड़ गे अब बीमारी के लिए चोड गे कितने लोग इमा पांच लोग हैं पांच लोग गे छोटे बच्चे हैं अपना हैं तीन लोग है हमारा हमारा नम रामपाल सीता पूर से असलम अंसारी की बीरो रूपो